Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोगों से ये जो बुनाई है ये शेयर करूंगी और ये मैं cardigan बना रही हूँ। cardigan का जो फ्रंट पार्ट होता है उसका उसके दो पार्ट होते हैं, तो उसमें से एक है ये, और ये मैंने साइड वाली पॉकेट भी बनाई है। तो इस वाले cardigan के सारे पार्ट मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। ये मैंने जो बॉर्डर बनाया है, ये पैटर्न मैं इसकी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक दे दूँगी। ये बटन पट्टी मैंने बनाई है, फिर बटन होल बनाऊंगी, तो वो सारी चीज़ें मैं आपसे शेयर करूंगी। और ये जो पॉकेट है ये भी मैं दूसरे वाले पार्ट में जब पॉकेट बनाऊंगी तो वो आप लोगों से शेयर करूंगी। फ़िलहाल मैं क्या कर रही हूँ, मैं आप लोगों से ये जो पैटर्न है ये पैटर्न शेयर कर रही हूँ, ये मैंने कैसे बनाया है। तो सबसे पहले पैटर्न ही ज़रूरी है सीखना और उसके बाद इसकी सारी चीज़ें। तो ये जो पैटर्न है ये मैंने तो cardigan में तो ये देखिए मैं डाल ही रही हूँ, बाकी आप आ, बाकी प्रोजेक्ट में भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए रॉन्ग साइड से इस तरह से लगता है, राइट साइड से ये है। पांच फंदों का पैटर्न है और चार सिलाई पर यह कंप्लीट हो जाता है। तीन फंदे ये हैं, दो फंदे ये हैं। तो इसके लिए हमें फंदे चाहिए, पाँच के मल्टीपल में ही हमें फंदे चाहिए, तो ये पैटर्न सेट हो जाएगा। क्योंकि देखिए ये पाँच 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 ऐसे करके फिर ये तीन है और फिर दो फंदे इसमें स्टिच के लिए हैं। तो ये तीन और दो पाँच, तो पाँच में पाँच ही ऐड करने हैं, इसलिए फाइव का मल्टीपल आप ले लीजिएगा। तो ये आपके आपका जो पैटर्न है ये सेट हो जाएगा। ये देखिए इसकी वीडियो मैं पहले से ही अपलोड कर चुकी हूँ। देखिए कितना अच्छा पैटर्न लग रहा है ये बॉर्डर का। तो चलिए फ्रेंड्स बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ये ट्वेंटी स्टिचेज लिए हैं, तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। तो ये स्टिच मैंने स्लिप कर लिया, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन। यहाँ से पैटर्न शुरू होता है। तीन फंदे उल्टे बुने मैंने, धागा पीछे करेंगे, ये फंदा सीधा बुनेंगे और यहाँ पर जाली बनाएंगे इस तरह से। फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे। तो देखिए तीन फंदे मैंने उल्टे बुने और दो फंदों में ये जाली बनाई, तो तीन और दो पाँच, यही रिपीट पैटर्न है। धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर से धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली बनाएंगे, फिर से एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, दो तीन, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे ऐसे बुनेंगे, बीच में जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर धागा लास्ट में तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, और जो स्टिच है वो सीधा बुनेंगे। ये हमारी फर्स्ट रो हो गई है, row two on wrong side. Stitch slip करेंगे, धागा पीछे करेंगे, जो तीन फंदे हमने उल्टे बुने वो यहाँ सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। धागा आगे करेंगे, जो जाली वाले फंदे हैं ये ये तीन फंदे हैं ये उल्टे बुनेंगे, एक दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, लास्ट में तीन फंदे सीधे, स्टिच उल्टा। Row three on right side. Stitch slip करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, दो और ये तीन। धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। जाली में एक फंदा हमारा बढ़ गया था। अब हम क्या करेंगे, ये वाला फंदा, ये फर्स्ट वाला फंदा इन दो के ऊपर से ऐसे क्रॉस कर देंगे। तो देखिए तीन के दो बन गए ये। तो अब ये पांच फंदे हैं, यही पांच फंदे आगे रिपीट हो गए। तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे और फर्स्ट फंदा जो है ये दो के ऊपर से क्रॉस कर देंगे ऐसे। धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, दो तीन। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे और ये फर्स्ट फंदा इनके ऊपर से क्रॉस कर देंगे। धागा आगे करेंगे, लास्ट के तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, स्टिच सीधा बुनेंगे। ये तीन सिलाई हो गई है फ्रेंड्स, तीन सिलाई हो गई है। Row four on wrong side. यहाँ पर सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा बुनेंगे, स्टिच स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, ये तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। धागा आगे करेंगे, ये दो फंदे उल्टे, एक दो। तो देखिए पांच फंदे हो गए, तीन सीधे दो उल्टे। फिर से तीन सीधे, दो फंदे उल्टे, फिर तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर दो फंदे उल्टे और लास्ट में तीन फंदे सीधे और स्टिच उल्टा। तो ये चार सिलाई हो गई फ्रेंड्स, देखिए, और पैटर्न हमारा कंप्लीट हो गया। फिर से मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाना है। स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, ये तीन फंदे उल्टे ही बुनेंगे हर बार, एक दो तीन। पैटर्न इन दो फंदों पर बनेगा। ये दो फंदे जो हैं, एक फंदा सीधा बुनेंगे, जाली बनाएंगे, फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, और फिर ये दो फंदे हैं इनमें जाली बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, दो फंदों में जाली बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, स्टिच सीधा। इस तरह से चार सिलाई में ये पैटर्न हमारा कंप्लीट हो जाता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, और लाइट शेड में भी अच्छा लगेगा ये, डार्क में भी अच्छा लग रहा है। और ये देखिए बटन पट्टी भी। तो मैं इसके सारे पार्ट्स आप लोगों से शेयर करूँगी इस cardigan के। ये पार्ट वन है जो ये वीडियो आप देख रहे हैं। तो बस मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। और हाँ, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।